नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी 7 इलेवन स्टोर्स के बारे में सुना है? देखिए, भारत में अभी तक तो ये स्टोर नहीं था, लेकिन पूरे विश्व भर में कई सारे देशों के अंदर आपको इस तरह के कन्वीनियंस स्टोर देखने को मिलेंगे जहां पर हर तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं वो मिलते हैं और ये 24 आवर्स ओपन रहते हैं। लेकिन क्या हुआ है कि पहली बार ये जो स्टोर है वो मुंबई में खोलने खुलने जा रहा है और इसका जो मेन कारण है वो ये है कि रिलायंस रिटेल, जो कि मुकेश अंबानी की कंपनी है, वो यहां पर टाई अप की है 7 इलेवन स्टोर्स के साथ। ये आप देख सकते हो, Reliance Retail to launch 7 Eleven convenience stores in India. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे और 7 इलेवन कब से शुरुआत हुआ, क्या है ये पूरा कहानी, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com पर जा सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं आपको वहां पर मिल जाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। आपको सबसे पहले मैं तो ये बता दूं कि 7 इलेवन जो स्टोर है उसका पहले टाई अप हुआ था फ्यूचर रिटेल के साथ। जी हाँ, फ्यूचर रिटेल वही कंपनी जो कि रिलायंस के साथ टाई अप कर रही थी, लेकिन अभी बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई है। तो फ्यूचर रिटेल का दो साल से एक एग्रीमेंट था कि 7 इलेवन जो स्टोर है उसको भारत में ओपन किया जाएगा, लेकिन इसमें कई सारे प्रॉब्लम आ गए, जिसकी वजह से दो दिन पहले की बात है, फ्यूचर रिटेल और 7 इलेवन ने अपना जो एग्रीमेंट है उसको टर्मिनेट कर दिया, उसको कैंसिल कर दिया। और उसके जस्ट बाद दो दिन के बाद अब यहां पर खबर आई है कि रिलायंस रिटेल के साथ यहां पर एग्रीमेंट हुआ है और जो सबसे पहला स्टोर है वो भारत के अंदर मुंबई में खुलने वाला है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि रिलायंस रिटेल जो कि मुकेश अंबानी की कंपनी है, उसका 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 एक मास्टर एग्रीमेंट हुआ है 7 इलेवन स्टोर के साथ। 7 इलेवन, मैं आपको बताऊं तो यूएस बेस्ड जो टेक्सास है वहां पर उसके बेस्ड कंपनी है ये, टेक्सास हेडक्वार्टर आपको मिलेगा। तो एक मास्टर एग्रीमेंट, मास्टर एग्रीमेंट का मतलब ये होता है कि अभी ये फुल एग्रीमेंट नहीं है, लेकिन हाँ एक प्रकार का आप कह सकते हो ऐसा एग्रीमेंट है जहां पर लगभग सभी कुछ चीजें एग्रीमेंट हो गई हैं। आगे चलकर जो पूरा एग्रीमेंट है वो हो जाएगा और उसके जो डिटेल्स हैं उसको बाद में लाए जाएंगे, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस टॉपिक के बारे में आपके लिए जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहला स्टोर जैसा कि मैं आपको बता रहा था मुंबई, मुंबई में आप देखिए जो अंधेरी ईस्ट है वहां पर खुलने जा रहा है सैटरडे को। कल की ही बात है, कल ही ये स्टोर ओपन हो जाएगा नाइन्थ अक्टूबर को। और उसके बाद बताया जा रहा है कि जो पूरा ग्रेटर मुंबई है वहां पर कवर किया जाएगा, कमर्शियल एरियाज पर कवर किया जाएगा और फिर धीरे धीरे हो सकता है कि मे भी देश भर के अंदर अलग अलग हिस्सों में इसको ओपन किया जाए। अब क्वेश्चन ये आता है कि ये 7 इलेवन स्टोर एग्जैक्टली है क्या और इसका कंपटीशन किसके साथ हो सकता है भारत के अंदर। देखिए 7 इलेवन एक ब्रांडेड स्टोर है जो कि राउंड द क्लॉक काम करता है, मतलब आपको बताया 24/7, आप रात को दो बजे भी जाओगे, चार बजे भी जाओगे, ये आपको हमेशा ओपन मिलेगा। और देश भर में आप, सॉरी पूरे विश्व भर में अगर आप देखिए तो 77,000 स्टोर्स करीब 18 कंट्रीज में फैले हुए हैं। स्पेशली नॉर्थ अमेरिका के अंदर 16,000 स्टोर्स आपको देखने को मिलेंगे। इसकी शुरुआत बेसिकली होती है 1927 में। 1927 में तो क्या था, इसके नाम वगैरह काफी डिफरेंट था, आगे चलकर इसका नाम चेंज हुआ, लेकिन ये जो स्टार्टिंग का बिजनेस था वो था आइस हाउस। बेसिकली क्या करता था कि उस समय उतना ज़्यादा रेफ्रिजरेटर, जो इलेक्ट्रिक रेफ्रिजरेटर था वो घरों में नहीं होता था, तो ये लोग क्या करते थे, जो आइस का ब्लॉक है वो बेचा करते थे घरों में, ताकि जो फूड वगैरह हुआ उसको प्रिजर्व करके रखा जाए। तो इनका काम स्टार्ट हुआ था आइस हाउस से, और ये आप देख सकते हो आज के डेट में आपको इस तरह का देखने को मिलेगा। मतलब जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना, जैसे कि आपको छोटी छोटी बैटरी भी चाहिए अगर मान लो, तो भी आपको यहां पर मिल जाएंगे। कन्वीनियंस स्टोर एक प्रकार का, जहां पर आप हर एक आइटम जाकर खरीद सकते हो लगभग। भारत में अगर मैं आपको बताऊं तो इस तरह का, अगर आप स्पेशली दिल्ली में रहते हैं, आपने 24/7 के बारे में सुना होगा, 24/7 वैसा ही सेम स्टोर है। 24/7 भी ये 24 घंटा ओपन रहता है और लगभग हर एक आइटम जो डे, डेली यूज की जो नेसेसिटी होती है, फूड आइटम से लेकर कुछ भी, वो आपको मिल जाता है। लेकिन स्टिल आप कह सकते हो कि भारत के अंदर इस तरह के जो स्टोर्स हैं उसका बहुत ज़्यादा प्रचलन नहीं है। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे इकोनॉमी ओपन हो रही है, चीज़ों का व्यवस्था बदल रहा है, लोगों का वर्क कल्चर बदल रहा है, इस तरह के अब स्टोर्स खुलते जा रहे हैं। स्पेशली जो फॉरेन ब्रांड्स थे वो अभी तक मल्टी ब्रांड रिटेल के अंदर उनकी पाबंदी थी, लेकिन अब वो भी अलाउ कर दिया गया है। आगे चलकर हो सकता है कि भारत के अंदर ये जो 7 इलेवन स्टोर है उसको बाकी कंपनी से कंपटीशन मिले। अब कौन सी कंपनीज होगी मैं आपको बताता हूं, जैसे डुंजो हो गया, स्विगी हो गया, ग्रोफर्स हो गया। अब आप सोचोगे ये कंपनीज तो ऐसी हैं जो कि सिर्फ डिलीवरी में काम करती हैं, लेकिन इन कंपनीज के द्वारा बोला गया है कि वो आगे चलकर 24/7 काम करेंगे और उनका खुद का वेयर हाउस होगा जहां पर वो प्रोडक्ट्स को स्टोर करेंगे और घर पर आकर आपको डिलीवर कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ कंपटीशन 7-Eleven को आगे चलकर देखने को मिल सकता है। जहां तक इस कंपनी के बारे में सवाल है, देखिए क्या हुआ था कि ये कंपनी है तो यूएस बेस्ड, टेक्सास बेस्ड मैंने आपको बताया, लेकिन इसका ओनर अगर आप देखोगे तो जापानीज ओनर है। कैसे क्या हुआ था मैं आपको बताता हूं। 1973 में ये जो 7-Eleven वाली कंपनी थी उन्होंने एग्रीमेंट किया था जापानीज डिपार्टमेंट स्टोर चेन के साथ, इटो योकाडो, ठीक है। तो इस कंपनी के साथ इन्होंने टाई अप किया और अपना जो बिजनेस है ऑटो पार्ट्स, पेट्रोलियम, कई सारी चीजों में इन्होंने बढ़ा दिया। आगे चलकर क्या होता है, 1980s में ये जो कंपनी है 7-Eleven वाली वो बहुत ज्यादा डेट में आ जाती है, काफी ज्यादा कर्ज हो जाता है। तो फाइनली इनको अपना जो बिजनेस है वो बेचना पड़ता है क्योंकि बैंकरप्ट हो जाते हैं 1990 में, और जो जापानीज कंपनी है वो इसका 70% स्टेक खरीद लेती है। तो आज के डेट में मेजॉरिटी शेयर होल्डर वो जापानीज कंपनी की है, ना कि किसी यूएस के पर्सन के पास, ठीक है। है तो इसका हेडक्वार्टर यूएस में ही, लेकिन मेन ओनर इसका जापानीज आपको देखने को मिलेगा। और 1999 में फाइनली इसका नाम जो है वो 7-Eleven कर दिया गया। अब देखो ये भी इंटरेस्टिंग है, 7-Eleven क्योंकि क्या हुआ था कि उस समय अगर आप देखोगे 7-Eleven इसलिए था क्योंकि उतना ज्यादा 24/7 होता नहीं था उस समय। तो क्या है, सुबह 7 बजे से लेकर रात 11 बजे तक इतने लंबे समय तक ये ओपन रहता था स्टार्टिंग में। वो तो अब इन्होंने 24 आवर्स कर दिया, लेकिन क्योंकि उस समय 7-Eleven था इसीलिए उसका नाम वो पड़ गया। तो ये पूरा चीज है, I hope कि सबको जानने को मिल गया होगा। लेकिन जाने से पहले एक और मैं आपको चीज बता देता हूं कि आखिरकार क्या कारण रहा जिसकी वजह से जो फ्यूचर रिटेल और 7 इलेवन का एग्रीमेंट हुआ था वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। देखिए ये लोग 2019 में एक एग्रीमेंट में आए थे। इस एग्रीमेंट के तहत क्या हुआ कि जो फ्यूचर रिटेल है उसके नीचे एक सब्सिडरी कंपनी बनाई जाएगी और उस सब्सिडरी कंपनी का क्या नाम था ये आप देख सकते हो, फ्यूचर सेवन। मतलब फ्यूचर रिटेल का फ्यूचर यहां से ले लिया और 7 इलेवन का 7 यहां से ले लिया और इसका नाम पड़ गया फ्यूचर 7। और ये, ये कंपनी बनाई गई। इसका काम था कि भारत के अंदर 7 इलेवन स्टोर को खोला जाएगा, लेकिन इन्होंने जो ट्यूसडे को एग्रीमेंट कैंसिल किया है उसमें यह बोला है कि हमारा जो टारगेट था ओपन करने का, स्टोर ओपन करने का, बहुत सारे ऐसे कई सारी चीजें थी जो कि पूरी नहीं हो पा रही थी, जिसकी वजह से हमारा जो बिजनेस है आ, आ, वो फर्दर आगे नहीं बढ़ पाया और हमने इसको कैंसिल कर दिया। वैसे मैं आपको बता दूं फ्यूचर ग्रुप का एक बहुत बड़ा डील हुआ था रिलायंस रिटेल के साथ, लेकिन वो अभी तक पूरा नहीं हो पा रहा है। अमेजॉन ने उसको चैलेंज किया हुआ है और ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं अब धीरे धीरे ये फेल ना हो जाएगा। देखते हैं क्या होता है, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से 7 इलेवन स्टोर्स के बारे में आपको सब कुछ जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले, क्योंकि हम ग्लोबलाइजेशन और इस तरह के मल्टीनेशनल कंपनीज की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो ग्लोबलाइजेशन की वजह से मूलतः आप कह सकते हैं कि किस पर्सन्स के जो लिविंग कंडीशन है किन लोगों का इंप्रूव हुआ है? ठीक है, चार ऑप्शन में से आपको बताना है। वैसे तो काफी हो सकता है, लेकिन मेन जो इंपॉर्टेंट आंसर है वो आपको चुनना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जा सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.